यह कहानी है दो बच्चों की जो एक गाउं में रहते थे उन में से एक छे साल का था और एक दस साल का दोनों बहुत अच्छे दोस्ते बिल्कुल छोले के जय और वीरू जैसे दोनों हमेशा साथ साथ रहते साथ साथ खेलते साथ साथ खाते पीते साथ साथ नाते दोते नहीं दोते नहीं यह थोड़ा ज़्यादा हो गया तो एक दिन वो दोनों गाउं से थोड़ा दूर निकल गए और खेलते खेलते उन में से जो बड़ा बच्चा था, दस साल वाला, वो एक लोई में गिर गया, गिर गया और जोर जोर से चीखने चिताने लग ज़िए, तो उसको तैरना नहीं आता था, अब जो दूसरा बच्चा था, छोटा था, छे साल का, उसने अपने आस पास में देखा, और उसको आसके हेल्प के लिए, और फिर उसकी नजर पड़ी, एक बाल्टी पे, जिसके एक रसी मंदी हुई थी, उसने एक सेकंड भी वेस नहीं किया, उस बाल्टी को उठा करके प्ले में फैट गया, और अपने दोस्त को बोला के पकड़ ले इस, उसके दोस्त ने पकड़ा, और वो अपनी पूरी टाहत लगा करके पागलों की तरह उसको खीचने लगा, खीचता रहा, खीचता रहा, खीचता रहा, अपनी पूरी जान लगा दी उसने, छोटे से बच्चे ने, छे साल के, और दस साल के बच्चे ने उस बाल्टी को पकड़ा हुआ था, खीचता रहा, तब तक नहीं रुका, जब तक उसने अपने दोस्त को बचा नहीं लिए, जब तक वो बात नहीं लिए, अब यहां तक तो ठीक था, यहां तक तो एक कहानी समझ आती है, लेकिन हुआ क्या, कि जैसे ही ये दो बच्चे, जब दोनों एक हो गए, जब भार आए और आकर के गल मिल रहे, रो रहे, और खुश हो रहे, एक तरफ से उनको डर भी लग रहा था, डर था कि अब गाउं जाएंगे तो बहुत बटाई होगी, जब उनको बताएंगे कि ऐसे हम कुए में गिर गए और यह सब चीज़े होई, लेकिन मज़े की बात ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, और जा करके उन्होंने अपने घरवालों को बताया, बाकी गाउंवालों को बताया, तो किसी ने विश्वास नहीं किया पूरे गाउंवालों ने, और वो अपनी जगे बिल्कुल ठीक थे, क्योंकि उस बच्चे में इतनी ताकत भी नहीं थी, कि वो एक बाल्टी, पानी से बुजर्गों में से एक, और सबको लगा कि यार ये कभी जूट नहीं बोलते हैं, अगर ये कह रहे हैं तो जरूर कोई न कोई बात होगी, कोई न कोई वज़े होगी जिस वज़े से ऐसा कह रहे हैं, और फिस सारे गाउंवाले इखटे हो करके उनके पास में गए, और जा जा लिया, तक पता तो है उसने कैसे किया, बच्छा बदा तो रहा है? इसमें मैं क्या बता हूं? तो सारे गाउंवाले उनकी शकल देखे हैं, पर कुछ देर बाद वो बोले, कि सवाल ये नहीं है, कि वो च्छोटा सा बच्छा ये कैसे कर दाया, सवाल ये है, कि वो ये क् कि या, उस ताइम पे, उस जगे पर दूर दूर तक कोई नहीं था, उस बच्चे को ये बताने वाला, कि तू ये नहीं कर सकता। को तू ये नहीं